इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके OnePlus के किसी भी फ़ोन में इंटरनेट यानी मोबाइल डेटा वर्क नहीं कर रहा है, चल नहीं रहा है आपका इंटरनेट, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें, वीडियो ध्यान से देखते रहिए। तो सबसे पहले आप यहाँ पर क्या करिए, अपने फ़ोन से सिम कार्ड को निकालिए, या तो किसी फैमिली मेम्बर के फ़ोन में या तो किसी फ्रेंड के फ़ोन में सिम कार्ड डालिए और देखिए उसके फ़ोन में इंटरनेट चल रहा है आपके सिम के ज़रिए कि नहीं। अगर इंटरनेट चल रहा है तो इसका मतलब आपके फ़ोन में कुछ नेटवर्क सेटिंग्स में गड़बड़ है, तो उसे कैसे सही करें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर अपने फ़ोन में एरोप्लेन मोड को एक बार ऑन कर लेना है, ठीक है। इसे दो मिनट तक ऑन रख के छोड़े और इसे आपको वापस से ऑफ कर लेना है, ठीक है। इसके बाद सेटिंग्स में जाना है और यहाँ आपको मोबाइल नेटवर्क में आना है। यहाँ पर आपको सिम कार्ड में चले जाना है और मेक श्योर करें आपका डेटा रोमिंग ऑन हो। बहुत से लोग क्या करते हैं, अपने शहर से दूसरे शहर चले जाते हैं, किसी दूसरे शहर घूमने, अपनी सिटी से दूसरी सिटी, स्टेट से दूसरे स्टेट चले जाते हैं, तो उनका डेटा रोमिंग इस तरीके से बंद होता है और उसके वजह से ही उनका इंटरनेट नहीं चलता है। तो अगर आप कहीं बाहर जाते हैं तो डेटा रोमिंग आपका इनेबल ज़रूर हो और वोल्टी आपका यहाँ पर इनेबल होना चाहिए, ठीक है। इससे भी इफ़ेक्ट पड़ता है आपके इंटरनेट पे। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर कभी-कभी आप गलती से टू जी ओनली पे सेलेक्ट कर देते हैं, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, four G, three G, two G या आप फाइव जी के फाइव जी पे भी ऑटो सेलेक्ट कर सकते हैं। इस तरीके से आपको ऑटो सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको एक्सेस पॉइंट नेम में आना है और यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और अपने एक्सेस पॉइंट को रीसेट कर लेना है। इससे क्या होगा, जो भी जी पी आर एस की सेटिंग्स होती हैं वो रिस्टोर हो जाएगी और इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब अगर इससे भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो यहाँ पर सबसे आखिरी में आप क्या कर सकते हैं, अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाकर यहाँ पर बिल्कुल नीचे आपको जाना है, सिस्टम सेटिंग्स में जाइए और अब आपको बिल्कुल नीचे आना है, बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करिए और रीसेट फ़ोन में आपको आ जाना है। यहाँ से आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होने वाला है, उसके लिए बेफिक्र रहिए। सिर्फ आपको यहाँ पर क्या करना है, रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स। यहाँ पर देखिए आपकी जो भी इंटरनेट से रिलेटेड लिखा भी हुआ है, रीसेट वाईफाई, ब्लूटूथ और मोबाइल नेटवर्क सेटिंग्स। तो यहाँ से आपको रीसेट कर लेना है नेटवर्क सेटिंग्स को। इसके बाद आपकी सेटिंग्स डिफ़ॉल्ट में आ जाएगी और आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी।